स्टूटेंट्स अभी हमने complete residue system के बारे में बढ़ा था तो अब हम reduced residue system के बारे में बढ़ते हैं तो इन दोने में कुछ इतना ज्यादा difference नहीं है reduced residue system में जस्ट हमने एक step जो है इसके increase कर दिये ठीक है यह फर्स कंडिशन हमने इसकी इदर लगाई है यह फर्स कंडिशन हमने इसकी इसमें जो है वो increase कर दिये ठीक है फर्स कंडिशन जस्ट हमें यह कह रहे है कि आपके पास जो भी given set होगा इस given set के जितने भी elements हैं यह सारे mod में जो भी integer होगा उसके साथ relatively prime होने चाहिए यह means के इन सारे elements का m के साथ जो gcd है वो one होना चाहिए ठीक है यह फर्स कंडिशन हमने इसमें एड़ कर दी है बाकी इसकी दोनों कंडिशन जो है वो complete residue system वाली ही है तो और third condition में हमने एक और चीज़ याड़ किया कि जो complete residue के लिए हमने पढ़ा था वो यह था कि n हमारे पस कोई भी integer ऐसा होना चाहिए जो इस set के किसी एक integer के साथ Congress होना चाहिए और बाकी सब के साथ नहीं होना चाहिए लेकिन इसमें इसमें भी same वही चीज़ है लेकिन इसमें थोड़ा सा जाफा इस चीज़ का किया है कि इसमें जो n integer हम find करेंगे वो n जो है इस m के साथ relatively prime होना चाहिए ठीक है यह condition इसमें ह एक example लिखी है ठीक है यह है हमारे पास 157 और 11 हमने इस set को check करना है कि क्या यह reduced residue system mod 12 यह है यह नहीं है ठीक है तो हमने अभी जो definition पड़ी है इसकी तो हम वही सारी conditions को इस पे check करेंगे ठीक है तो हम जो इसकी first condition है सबसे पहले तो उसको check करते हैं first condition में हमने क्या पढ़ा थ इसकी first condition क्या है कि आपके पास जितने भी elements है set के वो mod के साथ relatively prime होने चाहिए यह इनका gcd1 होना चाहिए तो इदर हमारे पास इस set में 157 11 यह elements है तो हम इन सारे elements का 12 के साथ gcd1 होना चाहिए check करेंगे तो यह 1 और 12 का gcd1 होता है ठीक है यह easily or gcd1 करने का way हम already पढ़ इसका gcd1 होता है ठीक है इसको easily हम find कर सकते हैं 7 or 12 का gcd1 होता है and 11 or 12 का gcd1 होता है ठीक है तो यह इदर हमारे पास given set के अंदर जितने भी elements दिये गए हैं उन सब का gcd1 है ठीक है यह easily हमने check के लिए तो means आपकी जो first condition है वो इदर satisfy हो गी है अब हम second condition पे आते हैं second condition हमार missing elements नहीं होने चाहिए तो इनको अब हमने check करने तो इसके लिए सबसे पहले यह complete jazz system में भी हमने यही काम किया था तो वही सेम काम अब हम इदर दोबारा करेंगे ठीक है तो मैं check करूँगा कि one जो है वो five mod 12 पे यह congress होता है यह नहीं होता है ठीक है यह relation इसका hold करता है यह न प्रिवाइड नहीं करेगा इसी तरह से हम one को यह तो हम इसको कह देंगे one is not congress to five more 12 इसी तरह से one is not congress to seven more 12 ठीक है students अभी complete residue यह इसी lecture के जो second यह first part है उसके अंदर मैं यह चीज detail के साथ बता चुका हूँ अप लोगो तो इसी लिए इदर मैं इसको थोड़ा सा short way में लेकर ठीक है तो one जो है वो भी seven more 12 को congress नहीं होता ठीक है again one जो है is not congress to 11 more 12 ठीक है अब इसी तरह से next element पे आएंगे five is not congress to seven more 12 and five is not congress to 11 more 12 ठीक है इसके बाद seven is not congress to 11 more 12 ठीक है students तो इसको आप लोग easily इस चीज़ को आप लोग easily चेक कर सकते हैं कि यह इस पे congress जो है वो नहीं होगा ठीक है तो यह जितने भी distinct elements हैं एक दूसरे पर congress नहीं है तो इसका मतलब यह second condition भी हमारी इसके hold कर गी अब हम इसकी third condition पर आएंगे third condition के लिए हमने क्या करने है सबसे पहले हमने n कोई भी ऐसा integer find करने है जो m के साथ जिसका gcd1 होना चाहिए और उस उसी n का इस set में से उसी n का इस given set में से किसी एक integer के साथ वो congress होना चाहिए और बागे के साथ नहीं होना चाहिए ठीक है तो यह इसकी third condition है तो हम इसकी third condition पर आते हैं तो third condition के लिए third condition के prove में हम देखते हैं कि मैंने n जो है वो एक element choose कर लिया 25 ठीक है तो इसमें m हमारे पास क्या था m हमारे पास 12 है ठीक है तो अब आप पहले तो यह चक करेंगे कि n और m जो है यह relatively prime है यह नहीं तो यह easily हम इसको देख सकते हैं कि 25 और 12 जो है यह दोनों relatively prime है ठीक है इनका gcd जो है वो one अते है अब इसके बाद हमने यह चेक करना है कि n के लिए हमने given जो set था हमारे पास उसके अंदर हमने एक ऐसा element find करना है जिस पर यह congress होना चाहिए और बाकि सब यह elements पर यह congress नहीं होना चाहिए तो n जो है यह 25 जो है आपके पास यह 1 mod 12 ठीक है 1 mod 12 पर यह congress है because 12 is divides 25-1 25-1 24 होता है तो 12 जो है वो 24 को divide करता है ठीक है अब इसी तरह से हम इस 25 को इसके बाकि elements के साथ चेक कर लेते है 25 जो है वो mod 12 पर congress नहीं होता ठीक है इसको भी आप चेक कर सकते है 25-5 करेंगे तो यह 20 आ जाए और 12 इस not divide 20 ठीक है तो इस मीन्स के 25 is not congress to 5 mod 12 इसके बाद हम 25 को check करेंगे 7 पर 7 mod 12 ठीक है तो इस पर भी आप लोग इसको easily check कर सकते हैं कि 25 जो है वो 7 mod 12 पर congress नहीं होता इसके बाद 25 जो है उसको हम 11 के साथ भी चेक कर सकते हैं तो 25 जो है वो 11 mod 12 पर भी congress नहीं होता ठीक है तो यह हमारे पास third condition जाए इसकी hold कर गी के n हम हमने एक इंटीजर 25 मैंने ऐसा find किया जिसका m के साथ decd1 है और n का एक इंटीजर हमारे पास उस given set में से वन इंटीजर हमें ऐसा मिल गए जिस पर congress relation hold करता है और बाकी सब के साथ इसका congress relation hold नहीं करता तो this means के जो आपका given set है वो all conditions all conditions are hold so the given set is is reduced residue system mod 12 ठीक है mod 12 पर यह given set जह हो हमारा reduced residue system होगा ठीक है तो यह था students है झाल